इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। कम वसा वाले आहार अपने आप ही विफल रहे हैं। यह दवा हिरदे रोग के खत्रे को कम करने में मदद करती है। आपका डॉक्टर आपके लिपिड लेवल और इस दवा के आप पर असर के आधार पर सही खुराक निर्धारित करेगा। उच्च कॉलेस्टरॉल और ट्राइगलिस्राइड वाले अधिकांच लोग बीमार महसूस नहीं करते हैं। लेकिन आपकी दवा को रोखना आपके लिपिड स्थर को बढ़ा सकता है। जिससे आपकी स्थिती खराब हो सकती है और हिरदे रोग और स्ट्रोक का खत्रा बढ़ सकता है। आपके कॉलेस्टरॉल और ट्राइगलिस्राइड लेवल लिपिड प्रोफाइल को नियमित रूप से चेक करना महत्वपूर्ण है। यह दवा इलाज का एक हिस्सा है जिसमें स्वस्थ और कम वसा वाला आहार, नियमित व्यायाम, धूम्रपान की समाप्ती, शराब का सेवन और वजन कम करना भी शामिल होना चाहिए। इस दवा को लेते समय आप सामान्य तरीके से खाना खा सकते हैं, लेकिन अधिक वसा वाला खाना खाने से बचें। इस दवा का सेवन करते समय आपको समय समय पर लिवर फंक्षन टेस्ट कराने की सलाह दी जा सकती है। तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं। डाइबिटीज के मरीजों को इस दवा को लेते समय अपने बलड शुगर लेवल पर नजर रखनी चाहिए। क्योंकि इससे बलड शुगर लेवल बढ़ सकता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें। और साथ ही हमारे चैनल को सब्स्क्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आईकॉन पर क्लिक करें। और All Notification को क्लिक करें धन्यवाद